नहीं बंद करेंगे तो प्रशासन आती है, डंडा चलाती है, फाइन करती है, उठा के थाना ले जाती है। थाना जाने से बढ़िया है बंद कर दिया जाए। लेकिन एक बार भी नहीं सोचते कि जब बंद कर देंगे तो हमारा सरकारी वेतन थोड़े आता है। नमस्कार, मैं हूं अवधेश और एक बार पुनः स्वागत है आप सबों का हमारे न्यूज़ चैनल KAR News में। आ, कोरोना एक बार जान छोड़ा, फिर दूसरा बार आया, फिर तीसरा बार आया, कितने दिन तक आता रहेगा? अब परेशानी किसको हो रही है? परेशानी हो रही है साधारण लोगों को, हम जैसे लोगों को परेशानी हो रही है, आ, जिन्हें सरकारी नौकरी नहीं है, ज़्यादा पैसा नहीं है, क्या करेंगे वो? घर पे रहना होता है, घर पे इनकम कैसी होगी, और इनकम नहीं होगी तो फिर दिनचर्या कैसे चलेगा? ये समस्याएं चलती रही। अब दूसरी समस्या ये आ गई कि बच्चे का एग्जाम है फरवरी से, कोचिंग संस्थान को बंद कर दिया गया, स्कूल को बंद कर दिया गया, क्या पढ़ाई करके वो एग्जाम देंगे? परीक्षा तो होगी, एग्जाम तो उन्हें देना पड़ेगा, लेकिन जब पढ़ाई नहीं करेंगे तो वहां पे लिखेंगे क्या? सारे के सारे कोचिंग संस्थान बंद कर दिए गए हैं पूरे बिहार में। हमारे साथ यहाँ पे जो अभी आप देख रहे होंगे, अलग अलग विषय के शिक्षाविद यहाँ पे हमारे साथ बैठे हुए हैं। दलसिंहसराय में इनका कोचिंग संस्थान चलता था चलता था मैं ये इसलिए बोल रहा हूँ कि आज जब से आदेश हुई है सरकार की तब से इनके कोचिंग संस्थान बंद कर दिए गए हैं, क्योंकि वहाँ पे तो पहले सबसे पहले आ, कोरोना का प्रवेश कोचिंग संस्थान में ही होता है, आ, तो इसलिए इन लोगों का कोचिंग बंद हो गया है। लेकिन जब कोचिंग बंद हो गया तो फिर बच्चे कैसे पढ़ेंगे, कैसे वो एग्जाम देंगे? इन सभी जानकारी के लिए आज मैंने इन्हें बुलाया है, इन्हें आमंत्रित किया, तो आ, इन सबों का आगमन हमारे आ, बीच हुआ है। आ, सबसे पहले आप सबों को कोटि कोटि धन्यवाद जो आप हमारे बीच आए हैं। आ, सर, आ, अभी जो स्थिति है, सबसे पहले मैं आपसे आपका परिचय जानना चाहूँगा।
जी नमस्कार, मेरा नाम पाली भारद्वाज हुआ और हमारा इंस्टीट्यूट जो है दलसिंहसराय में ही भारद्वाज फिजिक्स क्लास करके चलता है। और जब से कोरोना के कारण आदेश हुआ है बिहार सरकार का कि आपकी कोचिंग संस्थाएं जितनी भी हैं बंद कर देने का, और तब से हम सभी लोगों ने कोचिंग संस्थान को बंद कर रखा है। <clears throat> लेकिन अपने से ज़्यादा हमें समस्या उन बच्चों को मतलब को देखने से हो रही है जिनका एग्ज़ाम का ज़्यादा समय, ज़्यादा वक्त नहीं बचा है। मुश्किल से आप कह सकते हैं कि 20 से 30 दिन काफ़ी है।
जी।
और एग्ज़ाम की तैयारी किस प्रकार से उनको करनी है ये ये सब हम आपके चैनल के माध्यम से बताएंगे और उनको सोचने की कोई ज़रूरत नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल। आ, बिल्कुल। सर, जब बच्चे आपके यहाँ आएंगे नहीं पढ़ने के लिए, फिर कैसे वो, सबसे बड़ी चीज़ है कि जब एग्ज़ाम नज़दीक हुआ, जब एग्ज़ाम का समय पास आया, तो ये परेशानी आई बच्चों के साथ। अब वो कैसे मेंटेन करेंगे, कैसे घर पे पढ़ेंगे, कैसा क्वेश्चन वहाँ पे देगा? क्योंकि जब वो आपके पास आते रहते तो फिर आप उसे गाइड करते कि ऐसे ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, आपको ऑब्जेक्टिव ऐसे आएंगे, तो इस तरह का आप उन्हें बताते हैं। लेकिन अब वो घर पे रहेंगे, आपके यहाँ आ नहीं पाएंगे, तो फिर वो कैसे मेंटेन करेंगे इस चीज़ को?
देखिए, पहले से हम लोग सोच रखा था कि आने वाला समय में कोरोना जो है ना लगभग पाँच साल तक हम लोगों का पीछा नहीं छोड़ने वाला है।
जी
और जब भी हम हम लोगों की क्लास खुली है तो हम लोगों ने नॉलेज के साथ साथ एग्ज़ाम में कितना बेहतर नंबर बच्चे ला सके, इस दोनों को देखते हुए मैंने तैयारी करवाया।
जी जी।
लेकिन ज़्यादा दिनों तक कोचिंग इसे चली नहीं, तो उसके लिए हमारा आप एक चैनल है यूट्यूब पे, हम बिल्कुल बच्चे के लिए बिल्कुल फ्री मैं लेके आया हूँ और ये विगत छः महीना से मेरा ये चैनल चल रहा है। चैन जी जी जी।
यूट्यूब पे पढ़ाते हैं आप? ठीक है।
और मेरा चैनल का नाम है फिजिक्स बाय पाली भारद्वाज। यूट्यूब पे आप जाएंगे, सर्च करेंगे फिजिक्स बाय पाली भारद्वाज तो आपको ये चैनल मिल जाएगी।
ठीक जी जी।
और आप अगर हम चाहेंगे आपके चैनल के माध्यम से वो लिंक आप जो है अपने जो है ना डाल दें, ताकि वो बच्चे जो भी उन बच्चों के गार्जियन देख रहे हैं ना, तो उनको कहीं ना कहीं मदद मिल जाएगी।
ज़रूर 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 ज़रूर।
और आप भरोसा रखें कि एक बार अगर हमारा वो क्लास देख लेंगे ना, तो बच्चा का जो भी प्रॉब्लम है वो दूर हो जाएगी। अपना जितनी भी समस्याएं वो हमसे अवगत कराएंगे ताकि हम उनकी सारी समस्याओं को दूर कर सकें।
आ, सर, अब जो एग्ज़ाम आने वाला है उसमें किस तरह से क्वेश्चन आते हैं और बच्चे उसे कैसे हल करेंगे? आ, मुझे इस चीज़ की ज़्यादा जानकारी नहीं है, तो आप आ, जो भी बच्चे आ, हमें देख रहे हैं, आपको देख रहे हैं, तो आप उन्हें क्या कहना चाहेंगे, क्या संदेश देना चाहेंगे सर?
देखिए, एग्जामिनेशन की तैयारी करने के लिए तो कम से कम दो सालों की जो मेहनत होती है वो सबको करना ही पड़ता है। और वर्तमान में जो बिहार सरकार के द्वारा जो क्लास ट्वेल्थ वाले बच्चों का एग्जामिनेशन लिया जा रहा है, उसमें सत्तर नंबर का ऑब्जेक्टिव रहता है, सॉरी पैंतीस नंबर का, और सत्तर क्वेश्चन पूछी जाती है, जिसमें से पैंतीस प्रश्नों का हल करना होता है। और सब्जेक्टिव भी होती है ऑब्जेक्टिव के साथ साथ। तो सभी जानकारी हमारे यूट्यूब चैनल पे उपलब्ध है, है ना। आप हमारे चैनल उन बच्चों को पहुंचाइए अपने चैनल चैनल के द्वारा, तो उम्मीद कर सकते हैं जब एक बार वो देख लेंगे ना तो उनकी कोई समस्या नहीं रहेगी, है ना। वो अच्छे नंबर से पास भी कर जाएंगे और नॉलेज जो होनी चाहिए ना कंपटीशन व्यू से, तो वो भी मैं अपने चैनल के माध्यम से उन बच्चों को देता हूँ।
बहुत बढ़िया। मेरे प्यारे साथियों, इनका फिजिक्स भारद्वाज फिजिक्स क्लासेस है ना, दलसिंहसराय में भारद्वाज फिजिक्स क्लासेस के नाम से इनका कोचिंग चलता था, लेकिन अभी तो फ़िलहाल बंद ही है। आ, लेकिन यूट्यूब चैनल के माध्यम से ये अभी बच्चे को पढ़ा भी रहे हैं। तो वैसे आ, बच्चे जो हमें देख रहे हैं और वो अभी तैयारी कर रहे होंगे ट्वेल्थ के लिए, तो आप आ, मैं लिंक दे दूंगा इनके चैनल का, आप वहां से फिजिक्स के लिए आप निश्चिंत रहेंगे और आपको बहुत सारी जानकारी वहां से मिलेगी। आ, सर क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम अमित पोद्दार है।
जी। आ, आपका दलसिंहसराय में संस्थान कहाँ पे?
जी, पोद्दार बायोलॉजी, मंसूर चक रोड, व्यापार मंडल में।
कितने दिन से सर आप चला रहे हैं?
लगभग छः सात वर्ष से।
छः सात वर्ष से। अभी तो बंद होगा।
अभी सर बंद है।
सर कैसे बंद है आपका संस्थान? जो भी बच्चे आपके यहाँ आते होंगे या बहुत सारे बच्चे जो नहीं भी आते होंगे तो कहीं ना कहीं वो जाते होंगे, लेकिन अभी सब के सब घर पे बैठे हैं। कैसे करेंगे ये एग्ज़ाम के लिए, वो क्या करेंगे? बहुत बड़ी समस्या है सर, अगले एक मंथ के अंदर एग्ज़ाम होने वाला है, कैसे वो कर पाएंगे, किस तरह से करेंगे वो?
जैसा कि कोरोना का एक देखा जाए तो ये साल दर साल लगभग तीन बार से आ रही है। तो फर्स्ट टाइम तो दिक्कत हुआ था, लेकिन बच्चे लोगों को इस बार से हम लोग पूरी तरह से प्रिपेयर पहले से कर रहे हैं। ट्वेल्थ का जिनका एग्ज़ाम है फरवरी में, उनका सिलेबस तो लगभग कंप्लीट हो चुका था, बस उसका रिवीजन क्लास चल रहा था। और जो भी बच्चे का प्रॉब्लम है, जब बंद हो गई है तब से टेलीग्राम चैनल, यूट्यूब के माध्यम से और फिर नोट्स वगैरह व्हाट्सएप के माध्यम से प्रोवाइड किया जा रहा है।
जी जी।
और चिंता इसके लिए है कि जो नए बच्चे ट्वेल्व में जाएंगे, जो एलेवेंथ के थे, उनके लिए है, उनकी तैयारी रुक गई है, क्योंकि एक बार पढ़ाई छोड़ देने के बाद फिर थोड़ा सा उस व्यू में आ जाना थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है बच्चों के लिए, फिर उसमें लाना प्रॉब्लम हो जाती सभी टीचर के लिए।
हम्म, हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो इसके माध्यम से हम लोग कोशिश कर रहे हैं। अब देखिए, जब तक आदेश है सरकार का तब तक नियम का तो पालन करना ही है।
बिल्कुल।
और पूरी कोशिश है कि यूट्यूब के माध्यम से चलाया जा रहा है क्लास। छोट जी, छोटा मोटा चैनल है, पोद्दार बच्चे के लिए ही
आपका आपका यूट्यूब चैनल है? अच्छा, छोटा मोटा से नहीं मतलब है, बच्चे को उससे फायदे मिल रही है तो ये बहुत बड़ी चीज़ है। आ, किस नाम से आप यूट्यूब चैनल चलाते हैं?
पोद्दार बायोलॉजी, इसी के माध्यम से है।
अच्छा।
देखिए,
आ, सर आ, किस टाइप का क्वेश्चन बच्चे को इस बार आ सकते हैं? आप बहुत कम शब्दों में अगर कुछ बताना चाहें तो प्लीज़ इस पर।
जैसा कि बच्चे को बताया गया था क्लास में भी, जैसे जो बच्चे अभी देख रहे हैं उनके लिए, तो एन सी ई आर टी को पूरा तरह से आधार मान के चला जाए और उसको अगर बेसिक जो बच्चे नहीं भी पढ़े हैं, जिनका पढ़ाई छूट गया है या बचा हुआ है, तो वो एन सी ई आर टी का सॉल्व कर ले या फिर प्रीवियस ईयर का पाँच साल का क्वेश्चन पेपर अगर सॉल्व कर लेते हैं तो बेहतर हो जाएगा। और कम समय है इसमें, आप बेहतर से बेहतर अगर बच्चे तैयारी करें और ख़ुद से सेल्फ स्टडी सबसे बड़ा चीज़ है, इसको अगर देखते हैं और खुद रिवीजन करके मेहनत करते हैं तो बेहतर हो जाएगी, क्योंकि एग्ज़ाम तो होना ही है, एग्ज़ाम रुकने वाली नहीं है, पढ़ाई भले रुक जाए।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
बस खुद से मेहनत करना सबसे बड़ा चीज़ है, क्योंकि मुसीबत का आना तो है ही, ज़िंदगी में आएगा ही, और उससे निकलने का खुद में होना चाहिए। तो बच्चे इसके लिए जो भी क्लास में आते थे उनको बताया जाता था, और जो भी बच्चे देख रहे हैं वो चैनल से लाभ ले सकते हैं, निःशुल्क निःशुल्क वहाँ से कोर्स कराया जाता है। और एक दो रोज़ में हम लोग भी कंटेंट तैयार है, फिर से लाइव आ करके सभी क्लास रेगुलर हो जाएगा।
बहुत बढ़िया, बहुत बहुत धन्यवाद सर। आ, मेरे प्यारे साथियों, बहुत बड़ी समस्या समस्या ये आ गई कि आ, पढ़ाई उतने दिन से चल रहा था, लेकिन जब एग्ज़ाम नज़दीक आया तो पढ़ाई बंद हो गया। सबसे बड़ी चीज़ ये है कि जब तक आप खुद से आ, जो भी हमारे ट्वेल्थ में पढ़ने वाले या एलेवेंथ में पढ़ने वाले बच्चे देख रहे होंगे, आप टीचर पे केवल भरोसा करके नहीं पढ़ सकते हैं, है ना? उसके लिए आपको अपनी जिम्मेवारी होनी चाहिए कि हमें किस तरह से तैयारी करना है, है ना सर?
खुद से लेबोरियस होना है।
तो आ, ये एक बहुत बड़ी जिम्मेवारी आपकी भी है। हमारे साथ एक और सर हैं, आ, आ, इनसे ज़्यादा मेरी मुलाकात नहीं हो पाती है, लेकिन हमारे निवेदन पे आ, सर आए हैं। आपको बहुत बहुत धन्यवाद। क्या नाम हुआ सर आपका?
धन्यवाद सर। मेरा नाम पी शर्मा हुआ सर।
अच्छा, दलसिंहसराय में आपकी क्लास चलती थी।
यस सर, दलसिंहसराय में ही मेरी क्लास चलती है। हाँ, अभी कोरोना के कारण क्लासेस स्टॉप कर दिया गया है, बंद है।
आ, सर क्या लग रहा है ये समस्या कब तक चलती रहेगी? आ, कोरोना एक बार आया, दोबारा आया, फिर तिबारा भी आ गया। एक बच्चे को नहीं बहुत को परेशानी हो रही है, आपको भी हो रही है, हमें भी हो रही है, आ, सर यहाँ पे बैठे हैं इन्हें भी हो रही है, सबको हो रही है। क्या लग रहा है ये समस्या कब तक चलती रहेगी?
सर ये तो एक महामारी है और ये आप देख लीजिए कि वायरस से फैलने वाला डिजीज़ है, तो बहुत जल्दी वायरस ख़त्म होने वाला है नहीं। पिछले दो सालों से तो लगातार कोचिंग इंस्टीट्यूट हो या फिर जो भी एजुकेशनल हब है वो डिस्टरबेंस ही हो रहे हैं और बच्चों की पढ़ाई काफ़ी बाधित हो रही है। तो वायरल डिजीज़ है, इतना आसानी से शांत होने वाला है नहीं। हमें तो लग रहा है कि ऐसा कहीं बार बार रिपीट ना हो, इसका भी डर होते रहता है।
आ, सर खास करके मैं जो आ, आपको आज आमंत्रित किया था, आप आए। आ, आपके यहाँ जो भी बच्चे पढ़ रहे होंगे, अभी तो पढ़ाई बंद हो गई, आपकी इंस्टीट्यूट बंद हो गई, वो बच्चे आगे क्या कर पाएंगे?
जी सर। जी जी बिल्कुल।
एग्ज़ाम सामने है, बहुत करीब है एग्ज़ाम, कैसे वो तैयारी करेंगे?
जी सर, बहुत अच्छा क्वेश्चन आपने डाला है सर। एग्ज़ाम काफ़ी निकट है और समय भी बहुत कम बचा है, एक महीने का समय है। तो मैं उन बच्चों के लिए ये कहूँगा कि बिहार बोर्ड का जो क्वेश्चंस का पैटर्न आ रहा है, जैसे आपका सेवेंटी क्वेश्चंस दे रहे हैं, थर्टी फाइव ही सॉल्व करने हैं, या शॉर्ट क्वेश्चंस हैं उसमें डबल क्वेश्चन मिल रहा है, लॉन्ग क्वेश्चन में भी डबल मिल रहा है, तो बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की बात नहीं है। जहाँ भी आप पढ़े हैं, जिस इंस्टीट्यूट में भी आप पढ़े हैं तो वहाँ पे पढ़ाई करवाई गई है और पहले से लोगों को ये पता था कि लॉकडाउन होना है, तो उसको नज़रिए में रखते हुए सब लोगों ने तैयारी करवाया है और सिलेबस भी लगभग लोगों का कंप्लीट हो चुका है।
जी जी।
तो बच्चों को बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। मैं तो ये कहूँगा कि सर लोगों ने जो क्लासरूम के अंदर करवाया है उसी को बेस्ट प्रिपेयर करें, घर में खुद से तैयारी करें, ऑब्जेक्टिव की ओर ज़्यादा ध्यान आकर्षित करें, क्योंकि उसमें नंबर कटने का कहीं से कोई चांस नहीं होता है। आप 35 करते हैं, 35 देता है। थोड़ा सा लॉन्ग शॉर्ट क्वेश्चंस में कहीं नंबर एक दो कटते हैं, नहीं तो उसमें भी आपके अच्छे प्रिपरेशन होते हैं तो आप बेहतर कर पाते हैं। तो मैं उन बच्चों से एक बार कहूँगा कि आप लोग कम समय में अच्छी तैयारी के लिए और जितने भी मॉडल पेपर मार्केट के अंदर आए हैं, आप उसमें से मॉडल पेपर प्रत्येक दिन सॉल्व करने की कोशिश करें और अपने आप को एग्ज़ामिन करें कि हम उसमें से कितना मार्क्स ला पा रहे हैं। क्योंकि आप जब हमारे यहाँ आते थे टेस्ट देने के लिए तो हम आपका एग्ज़ामिन कर पा रहे थे कि आप इतना क्वेश्चन सॉल्व कर कर पा रहे हो तो इसमें इतने मार्क्स आपके आने वाले हैं। क्योंकि अभी तो लॉकडाउन हुआ, कोचिंग इंस्टीट्यूट बंद हो गए हैं, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा कि आपका आकलन हम नहीं कर सकते हैं। तो आप खुद से आकलन तभी कर सकते हैं जब मॉडल पेपर आप तैयार कर लें, मॉडल पेपर से प्रिपरेशन करें और बार-बार उसका आंसर की से देखें कि क्या उसका आंसर मिल रहा है, कितने आप सही कर पा रहे हैं। मैं उम्मीद करता हूँ 20 से 25 सेट बनाने के बाद आपका जो है वो लगभग 99% कॉन्फिडेंस लेवल हाई हो जाएगा और आपका एग्जामिनेशन ज़रूर बेहतर जाएगा।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। आ, मेरे प्यारे साथियों आ, जैसा कि सर से हमें जानकारी मिली सबसे जो मुख्य बातें हैं कि आप जब तक खुद अपने ऊपर जिम्मेवारी नहीं लेंगे तो फिर आगे कुछ नहीं कर पाएँगे। हमारे साथ पाली सर फिर से एक बार जुड़ने का मैं पाली सर को जोड़ने का प्रयास करूँगा। सर आ, आ, हम लोग पढ़ते थे उस समय आ, हम लोग को शिक्षक बताते थे इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस महत्वपूर्ण प्रश्न। सर बच्चे कैसे समझ पाएँगे कि ये महत्वपूर्ण प्रश्न है और उस पर ज़्यादा ध्यान दें आ, उसको याद करें ये कैसे बच्चे निर्णय ले पाएँगे?
देखिए, जैसा अमित सर अभी अभी बताए थे कि पाँच साल का जो प्रीवियस पेपर है 2009, 10, 11 अगर छोड़ दिया जाए तो अभी जो पाँच साल पीछे 2021 22 अब आने वाली है सर, 22 आ ही गई है, तो पाँच साल का जो प्रीवियस पेपर अगर वो एक बार अच्छे से देख लेते हैं और आंसर वो अपना देखें, क्वेश्चन आप जो भी है आपका जहाँ से उपलब्ध हो रहा है वो देख के आंसर वो खुद बनाए।
जी जी।
और हम हम लोगों ने बच्चों के लिए इतना कुछ कर दिया है कि एक बार वो कॉन्सेप्ट को देख लेते हैं ना, तो आप विश्वास रखें उनको मार्क्स बहुत अच्छा आ जाएगा। क्योंकि हम लोग का जो तैयारी होता है ना वो एग्ज़ाम के साथ साथ जॉब की भी होती है। हम लोग जॉब को, आ, को सबसे पहला प्राथमिकता देते हैं। आप पढ़ लेते हैं बहत्तर पचहत्तर अस्सी परसेंट ले आते, क्या फ़ायदा, कोई फ़ायदा नहीं है। तो मुख्य उद्देश्य हम लोग का होता है ना बच्चे जॉब करें, एक अच्छा नागरिक बने, पढ़ाई का ये मुख्य उद्देश्य है। तो इस नज़रिया से मैंने किया। और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की जो बात कर रहे हैं, हमारे यूट्यूब चैनल पे, टेलीग्राम चैनल पे इसी नाम से चलता है, फिजिक्स बाय पाली भारद्वाज के माध्यम से, वहाँ पे सब कुछ उपलब्ध है। हर क्वेश्चन जो इस बार आएगा, है ना। लगभग 50 से सिक्सटी परसेंट हमने दिया है, उम्मीद करते हूँ ज़्यादा भी आ सकता है। तो ये सारी समस्या, बच्चों को टेंशन लेने की कोई आवश्यकता नहीं है, बस पढ़ें, जितना पढ़ाया गया मन से पढ़ें, दिल से पढ़ें और एक कामयाब इंसान बने, बस यही हम दुआ करते हैं सब ईश्वर से।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। बहुत बहुत धन्यवाद सर। आ, सर आप कुछ और कहना चाहेंगे? आ, जो भी बच्चे आप देख आपको देख रहे हैं तो आगामी एग्ज़ाम को लेकर कुछ और संदेश देना चाहेंगे?
बस जो तैयारी है इन लोगों का क्लास में कराया गया है सभी इंस्टीट्यूट का, वो उसी को प्रिपेयर करते रहें, बेहतर ढंग से उसी को तैयारी करें। ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। क्वेश्चन हर बार का जो सिलेबस है उसी से आएगा, परेशान होना ही नहीं है। जो भी कराया गया है, जैसा शर्मा सर बताएँ कि आ, क्लास में प्रिपेयर कराया गया था, जितना भी है मार्क्स अपना खुद का आकलन करें अपने आप से, है ना, प्रैक्टिस करते रहें, वो सबसे बड़ा चीज़ है, ठीक है। और तो वो बेहतर ढंग से खुद सेल्फ डिपेंड होके तैयारी करें और आत्मविश्वास रखें, सबसे बड़ी चीज़ ये होती है, है ना। परेशान होना नहीं है और बेहतर रिजल्ट आएगी और अच्छा वो मार्क्स लाएंगे, बस यही है।
बहुत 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 बड़ी जानकारी आ, आ, सर के द्वारा हमें मिला। आ, अमित सर का जैसा कहना है कि घबराने की ज़रूरत नहीं है, आत्मविश्वास को कभी आ, खोना नहीं चाहिए।
जी बिल्कुल, आत्मविश्वास होना चाहिए सर, जो पढ़े हैं।
तो आज के लिए आ, मैं इस कार्यक्रम को यहाँ पे समाप्त करूँगा। आप सबको सर कोटि कोटि धन्यवाद। और कुछ कहना चाह रहे थे आप?
हाँ सर, लास्ट लाइन यही है कि आपके माध्यम से जो गार्जियन देख रहे हैं ना, आ, उनके लिए एक ही रिक्वेस्ट है कि बच्चे को आ, घर से अभी आ, मास्क के बिना ना निकलने दिया जाए और साथ साथ घर पे सेल्फ स्टडी बच्चे करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वहाँ पे सब कुछ उपलब्ध है, है ना।
जी जी बिल्कुल। जी जी
घर बैठे बहुत कम समय में बहुत बेहतर मैं कोशिश करता हूँ कि तैयारी करवा दूँ।
जी जी
तो वही फिजिक्स बाय पाली भारत हमारा चैनल है, आप दे दीजिएगा लिंक, है ना, और वहाँ बायोलॉजी का भी लिंक उपलब्ध हो जाएगा और केमिस्ट्री का जो है ना हम अपने चैनल के माध्यम से जारी कर दिया।
ज़रूर ज़रूर
उम्मीद करते हैं कि सर का पंद्रह से सोलह के बीच में इनका भी आ जाएगा, तो हम अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ना हम इनका लिंक दे दूंगा ताकि बच्चे सब्सक्राइब उसको कर लें। धन्यवाद।
सर मेरा भी खुद का एक है चैनल पी.शर्मा केमेस्ट्री क्लासेस करके, बच्चे उसको सब्सक्राइब करके इन्फॉर्मेशंस ले सकते हैं और कुछ क्लासेस का वीडियोस वगैरह है उसमें, तो उसे देख के वो लाभ प्राप्त कर सकते हैं। बाकी जो आगामी वीडियोज होगा वो बच्चे को अपडेट किया जाएगा, तो वो लोग सब्सक्राइब करेंगे चैनल, उनको नोटिफिकेशन मिलेगी, वो वीडियो देख सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। सर मैं निवेदन करूंगा कि जो आ, आगामी जो आपका प्रोग्राम है आ, आ, डालने का, वीडियो फिर से अपडेट करने का, तो प्लीज़ आप उसको आ, जारी कर लीजिएगा तो बेहतर रहेगा बच्चे के लिए, है ना।
बहुत शीघ्र जल्द, बहुत जल्दी हो जाएगा।
तो सर और जी।
सबसे बड़ी बात कि आपको बहुत <laughs> चैनल के माध्यम से धन्यवाद कि आपने अभी तक जितना भी है, जो भी मीडिया कर्मी है और सरकार है, हम लोगों के बारे में कुछ नहीं सोच रही है <laughs> और आपने हमारा इंटरव्यू ले करके बच्चे के बारे में सोचा और हमारे बारे में जो भी है, इसके लिए हम सभी शिक्षकगण की तरफ से मतलब आपको बहुत बहुत धन्यवाद और <laughs> उम्मीद करते हैं बेहतर।
आ, आ, बहुत बहुत शुक्रिया सर। मैं आपके बारे में सरकार नहीं सोच रही है, कोई नहीं सोचेंगे आपके बारे में, आप कभी उम्मीद ही नहीं कीजिए कि आपके बारे में कोई सोचेंगे, क्योंकि आ, मैं भी एक छोटा सा संस्थान इंस्टीट्यूट चलाता हूँ।
कोई नहीं सोचेगा।
और आ, मेरे प्यारे साथियों, जैसा कि आप सब जान रहे हैं कि कोरोना महामारी हर एक व्यक्ति के लिए है, लेकिन ज़्यादा परेशानी शिक्षकों को है, जो मुझे लग रहा है। खास करके प्राइवेट कोचिंग संस्थान जो चला रहे हैं उनको सबसे ज़्यादा परेशानी है। परेशानी इसलिए है कि उन्हें एक लाइन में कह दिया जाता है कि अभी अब सरकार का आदेश है, आप बंद कर लीजिए, नहीं बंद करेंगे तो प्रशासन आती है, डंडा चलाती है, फाइन करती है, उठा के थाना ले जाती है।
जी।
थाना जाने से बढ़िया है बंद कर दिया जाए।
जी बिल्कुल।
लेकिन एक बार भी नहीं सोचते कि जब बंद कर देंगे तो हमारा सरकारी वेतन थोड़े आता है। बच्चा आएगा, उसको पढ़ाएंगे, मेहनत करेंगे तो मजदूरी के रूप में हमें वो महीना देंगे, पैसा देंगे, तब उससे घर परिवार चलेगा। लेकिन कोचिंग जब बंद हो जाएगा तो कैसे चलेगा, कोई नहीं सोचते।
इसके अलावा सर सबसे बड़ा टेंशन इस बात की हो जाती है कि बच्चे जो छोड़ देते हैं पढ़ाई, उसको फिर से उस लेवल में लाना बहुत ज़्यादा कठिन हो जाता है।
जी।
जब बच्चे आते हैं तो घर पे बिल्कुल ही उसका तैयारी स्टॉप हो, पूरा रुक जाता है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
उसके बाद क्लास में आने के बाद फिर से उसको कितना मेहनत करना पड़ता है, इस बात का सबसे ज़्यादा टेंशन है ना।
बिल्कुल, बिल्कुल।
ये बहुत ज़्यादा है ना कठिन, और सरकार जो है मानसिक रूप से बीमार कर रही है बच्चे को, आने वाले पीढ़ी को इस पर, क्योंकि सबसे पहले शिक्षा जगत को ही देखा जाता है और उसी में बंद कर दिया गया कोरोना में सबसे पहले।
सही बात है, सही हाँ, हाँ, सही बात।
हर बार यही हुआ है, तीसरा अटैम्प्ट है ये, तीसरा अटैम्प्ट में भी वही स्थिति है, पता नहीं कब तक चलेगा और इसके बारे में कुछ सोच भी नहीं रही सरकार।
आ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कोरोना नहीं है, लोगों को सावधान नहीं रहना चाहिए, बिल्कुल रहना चाहिए, लेकिन कुछ ना कुछ वैकल्पिक व्यवस्था आपको करना चाहिए था, आ, जो भी वैसे परेशान पीड़ित लोग हैं उनके लिए। खैर कोई नहीं, आ, मैं आप सबों का धन्यवाद ज्ञापन करना चाहूँगा। आप सब हमारे आह्वान पे आए, इसके लिए कोटि कोटि धन्यवाद। तो मेरे प्यारे साथियों, आज के कार्यक्रम को मैं यहीं पे समाप्त करना चाहूँगा। फिर मिलते हैं एक ऐसे सुंदर अवसर के साथ, एक ऐसे सुंदर माहौल के साथ। तब तक के लिए जय श्री राधे, जय हिंद।